नमस्कार, आपके साथ मैं Aditi Tyagi और आज बात होगी देश में जो राजनीतिक तस्वीर है, कर्नाटक इलेक्शन के बाद ये तस्वीर कितनी बदली है, क्योंकि अगर आप ऑपोजिशन को सुन रहे हो तो एक ये परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, ये ये दावा किया जा रहा है कि 2024 में प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी की हार विपक्ष सुनिश्चित कर रहा है। इस तरह से एक परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश लगातार की जा रही है जो विपक्षी दल है उनके द्वारा, और एक कवायद भी चल रही है ऑपोजिशन को यूनाइट करने की, एक तरह का शक्ति प्रदर्शन करने की कोशिश की गई कर्नाटक के सीएम के तौर पर जब सिद्धारमैया की ताजपोशी हुई। रियलिटी में ग्राउंड पर ये सारे परसेप्शंस कितने स्टैंड करते हैं और ये तस्वीर एक्चुअली कितनी बदली है, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ यूट्यूब पर देखे जाने वाले, सराहे जाने वाले, एक स्टार का, सुपरस्टार का दर्जा रखने वाले sanjay dixit जी हैं। Jaipur dialogues, the Jaipur dialogues पर आप लगातार उन्हें देखते और सुनते हैं। संजय जी, बहुत बहुत स्वागत है सर आपका कि आपने टाइम निकाला इतने बिजी शेड्यूल से।
धन्यवाद आपका।
नमस्कार सर। तो सबसे पहले तो सर आप भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि कर्नाटक का इलेक्शन नहीं, विपक्ष ने, स्पेशली congress पार्टी ने नेशनल इलेक्शन को ही जीता है। कर्नाटक के बाद आपको राजनीतिक तस्वीर कितनी बदली दिखाई देती है?
देखिए, मैं तो एम्पेरिकल एविडेंस पर जाता हूँ और एम्पेरिकल एविडेंस ये कहती है कि 2013 में भी सिद्धरमैया मुख्यमंत्री बने थे चुनाव जीतकर कर्नाटका में, और उसके बाद 2014 का चुनाव हुआ था, तब भारतीय जनता पार्टी की मेरे ख्याल से 22 या 23 सीटें आई थी। और 2018 में भी congress समर्थित सरकार बनी थी और कुमारस्वामी चीफ मिनिस्टर बने थे, और 2019 में भारतीय जनता पार्टी की 25 सीटें आई थी। तो यदि केवल कर्नाटका के परिप्रेक्ष्य में देख लें तो कर्नाटका में एक बिल्कुल स्पष्ट सा हमने एक, एक ये एम्पेरिकल एविडेंस ये है कि यदि हम जाएं 2004 से यदि हम इसको देखने का प्रयास करेंगे या 2008 से भी देखने का प्रयास करेंगे, 2008 में सरकार बनी थी भारतीय जनता पार्टी की और अधिकतर सीटें किसने जीती थी लोकसभा में? congress ने। अच्छा, 2003 का देखेंगे अगर तो 2003 में congress की सरकार बनी थी, अधिकतर सीटें किसने जीती थी? भारतीय जनता पार्टी ने। 2008 में इसका उल्टा हो जाता है कि सरकार भाजपा की बनती है, अधिकतर सीटें congress जीतती है। 2013 में सरकार congress की बनती है, अधिकतर सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतती है। 2018 में मिलीजुली सरकार congress और जेडीएस की बनती है और 28 में से 25 सीटें बम्पर वो जीतती है भारतीय जनता पार्टी। तो यदि इसको कोरिलेशन के रूप में देखें तब तो मेरे विचार से विपक्ष को कर्नाटका के संदर्भ में चिंतित होना चाहिए, क्योंकि कोरिलेशन तो कुछ और ही कह रहा है। जी।
हम्म, हम्म, हम्म। तो आप बिल्कुल भी वरिड नहीं होंगे बीजेपी के लिहाज से, क्योंकि आप जिस तरह से आपने अभी एम्पिरिकल एविडेंस की बात की है, वहाँ ऐसा लग रहा है कर्नाटक की जनता जो है वो सबको खुश रखती है। एक को राज्य में सरकार बनाने का मौका दे देती है एक पार्टी को, और दूसरी को लोकसभा में रिवॉर्ड कर देती है, तो सबको खुश रखती है वहां की जनता। You will not read too much into this, ये जो इलेक्शन के नतीजे आए।
देखिए, मैं आपको इसकी एनालिसिस कर देता हूँ, क्योंकि हम सेफोलॉजी भी करते हैं जयपुर डायलॉग्स पे। हमने यद्यपि हंग असेंबली प्रेडिक्ट की थी, लेकिन हमारी जो विश्लेषण था वो गलत साबित हुआ, और उस गलत साबित होने के बाद जब हमने विश्लेषण किया तो हमने पाया कि हम जो विश्लेषण कर रहे थे, जैसे हमने सैंतीस प्रतिशत जो वोट इनको दिया था, तो वो सैंतीस प्रतिशत वोट जो था वो लगभग बराबर बराबर ही सब जगह जो चेंजेस थे, पिछली बार भी लगभग इतना ही वोट था, छत्तीस पॉइंट चार था, तो आ, हम सभी जगह ये मान रहे थे कि लगभग बराबर बराबर वोट रहेगा, और हुआ ये कि वोट तो लगभग बराबर ही रहा, छत्तीस पॉइंट शून्य पिछली बार छत्तीस पॉइंट चार था, तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आया। लेकिन हुआ ये कि भारतीय जनता पार्टी ओल्ड मैसूर में इसका जो मत प्रतिशत है वो बहुत पीछे रहता है लगभग दूसरी पार्टियों से, जनता दल सेक्युलर का वहाँ वोट अच्छा रहता है। congress से पिछली बार भी लगभग दस प्रतिशत वोट कम था। इस बार आप ये देखिए कि जनता दल सेक्युलर का वोट ओल्ड मैसूर क्षेत्र में, जिसमें इकसठ सीटें हैं, इकसठ सीटों का मतलब हुआ एक चौथाई से ज़्यादा सीटें हैं वहाँ पर पूरे कर्नाटका की।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वहाँ पर बीजेपी का वोट थोड़ा बढ़ गया, बीजेपी का वोट जो है वो लगभग चार प्रतिशत बढ़ा, और congress का जो है वो छः प्रतिशत बढ़ गया। और चूंकि congress और भारतीय जनता पार्टी में पहले ही बहुत गैप था, तो ये गैप जो है वो दो प्रतिशत और बढ़ गया, तो इसलिए वहां पर विंडफॉल मिल गया congress को जनता दल सेक्युलर के डाउन होने की वजह से। और बीजेपी का वोट प्रतिशत इसी तरह से कम हुआ है, वो कम हुआ है उन क्षेत्रों में जहां पर बीजेपी ने पिछली बार इक्यावन सीटें जीती थी, यानी कि बॉम्बे कर्नाटका में पचास में से तीस सीटें जीती थी भाजपा ने और सेंट्रल कर्नाटका में पच्चीस में से इक्कीस सीटें जीती थी भाजपा ने। यहाँ पर जो उसने वोट प्रतिशत खोया, क्योंकि लिंगायतों में पिछली बार उनको लगभग सत्तर प्रतिशत वोट दिया था, इस बार वो घट के पचपन प्रतिशत हो गया। और <clears throat> लिंगायतों की पूरी जो संख्या है वो पंद्रह प्रतिशत से ऊपर है। तो ये समझ लीजिए कि सवा दो ढाई प्रतिशत का उनको जो यहाँ पर घाटा लगा, उससे जो है उनको यहाँ उस पूरे क्षेत्र में कब पैंतीस सीटों का नुकसान उठाना पड़ा। और वही पैंतीस सीटें उनकी कम है, एक सौ चार थी पिछली बार, इस बार पैंसठ हैं, तो उनतालीस सीटें कम हैं।
हम्म।
उसमें से चार सीटें उन्होंने कोस्टल कर्नाटका में, तीन सीटें कोस्टल कर्नाटका में कम आई। आपके बेंगलोर एरिया में उनकी सीटें बढ़ी हैं। तो इसलिए जो आप देख रहे हैं वो इस कारण हुआ है। तो एक प्रकार से दोनों लोग जो कहते हैं, जो भारतीय जनता पार्टी का यह कहना है कि साहब हमें कोई नुकसान नहीं हुआ क्योंकि हमारा वोट प्रतिशत वही है, लेकिन वो इसलिए गलत कह रहे हैं क्योंकि जो उनके धुर समर्थक थे उन्होंने उनको वोट कम प्रतिशत में दिया, मेजॉरिटी में अभी भी दिया पचपन प्रतिशत, लेकिन वोट प्रतिशत उन्होंने दूसरी तरफ शिफ्ट करने से इनको भारी नुकसान हो गया।
हम्म।
और दूसरा जनता दल का सेक्युलर का जो वोट प्रतिशत कम हुआ उससे नुकसान हो गया।
हम्म।
अब इसको आप प्रोजेक्ट यदि करेंगे लोकसभा चुनाव में, तो लोकसभा चुनाव में आप पाएंगे कि जनता दल सेक्युलर का जो वोट प्रतिशत था वो तो पहले ही इसी स्तर पर था, एक ही सीट जीती थी उन्होंने।
जी।
और जो congress का और भारतीय जनता पार्टी का जो वोट अंतर था पिछली बार वो लगभग पंद्रह प्रतिशत था।
हम्म।
तो अब मुझे ये नहीं लगता, क्योंकि जो कारण है जो आ रहे हैं वो सबसे पहले जो कारण, सबसे बड़ा कारण ये है कि वोटर जो है वो ये देख रहा है कि साहब कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर्नाटका प्रदेश में कैसी चली। और ये तो हम सब कह रहे हैं, क्योंकि जब हमने पहला पहला जो किया था तो उसमें भी करप्शन का इशू बहुत लंबा चौड़ा आया था।
हम्म।
एक इशू जो बहुत बड़ा आया था कर्नाटका में कि कर्नाटका के जो जो लोकल लीडरशिप थी उसने अपने ही वोटर्स का ध्यान नहीं रखा था। और जिस तरह से आप देखते हैं कि जो इस्लामी आतंकवाद कर्नाटका में पनप रहा था, उस पे जो हिंदू वोटर था और जो घोर समर्थक, यानी जो हिंदुत्ववादी वोटर, जो घोर समर्थक बीजेपी का था, वो थोड़ा सा निराश हुआ। इसका आपको इम्पैक्ट देखने में आ रहा है कि एक बिल्कुल जो खांटी भारतीय जनता पार्टी का जिला है उत्तर कन्नड़, वहां पे छह में से चार सीटें बीजेपी हार जाती है।
हम्म।
ये उसका एक प्रमाण है कि जो इनके घोर समर्थक हैं उनको भारतीय जनता पार्टी से निराशा हुई है।
हम्म।
तो विधानसभा के परिणामों को लोकसभा के परिणामों में इसलिए भी नहीं देखा जा सकता क्योंकि सारे परिणाम देख लें आप, इवन उत्तर प्रदेश का भी देख लें आप, इवन उत्तर प्रदेश का भी परिणाम देख लें आप, तो आप पाएंगे कि 2014-2019 दोनों में ही लोकसभा में जो चुनाव होते हैं और जो विधानसभा में चुनाव होते हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी का मत प्रतिशत जो है उसमें लगभग 10% का अंतर रहता है।
हम्म।
ये हमने जो विश्लेषण किया हुआ है मैं उसके आधार पर बता रहा हूं आपको कि उसमें लगभग 10% का अंतर रह जाता है।
हम्म।
जैसे इस बार उत्तर प्रदेश का ही चुनाव ले लें, उत्तर प्रदेश के चुनाव में 2019 में भारतीय जनता पार्टी जो थी वो उनचास दशमलव नौ प्रतिशत पर पहुंच गई थी, लगभग 50%।
हम्म। हम्म। हम्म।
और तभी आपने देखा था कि भारत बीएसपी और समाजवादी और congress का गठबंधन होने के उपरांत भी भारतीय जनता पार्टी जो थी और अपने सहायक, अपने सहयोगी दल अपना दल के साथ में 62 प्लस 2, 64 सीट्स जीत कर गई थी।
हम्म।
और जब विधानसभा चुनाव होता है तो उसका जो मत प्रतिशत है पिछली बार लगभग 41 था, इस बार लगभग 40 था, लगभग बराबर ही मान लें, तो वो उससे 10% कम है।
हम्म।
कहीं भी उठा के देख लें आपको ये 10 से 15% का अंतर आपको दिखेगा सभी स्थानों पर।
हम्म। हम्म।
आप एग्जाम्पल देता हूं आपको, राजस्थान 2018 राजस्थान, भारतीय जनता पार्टी का मत प्रतिशत लगभग 37 था, और जब आपका लोकसभा चुनाव होता है तो बढ़ के 55 हो जाता है, 18% का उछाल।
जी। हम्म।
यहाँ तो नारा ही लग रहा था कि रानी तेरी खैर नहीं, मोदी तुझसे बैर नहीं। तो इसको जो है आप एज it is project नहीं कर सकते। कहने का अर्थ यह है कि लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव जो हैं वो अलग-अलग मुद्दों पर लड़े जाते हैं, अलग-अलग उसका नेतृत्व के प्रश्न पर लड़े जाते हैं, और जो विरोधी पक्ष भी होते हैं उनकी जो है वो अलग-अलग स्थिति होती है, इसलिए उसको आप प्रोजेक्ट उस तरह से नहीं कर सकते।
हम्म।
पश्चिम बंगाल में देख लीजिए,
हम्म।
पश्चिम बंगाल में क्या हुआ, वहां भी यही दस प्रतिशत का अंतर आ गया, और जहां पर वो लगभग बराबर का प्रतिशत लेकर पहुंच गए थे तृणमूल congress भारतीय जनता पार्टी, वही जब दस प्रतिशत कम हो जाता है तो बिल्कुल उनकी जो है वो धुलाई हो जाती। तो ये एक बिल्कुल यूनिफॉर्म पिछले लगभग दस वर्ष से मैं ये देख रहा हूं कि ये इस तरह से चल रहा है। तो ये मेरी एक एम्पेरिकल एनालिसिस है for whatever it is worth.
हम्म।
जी
आपने बहुत डिटेल में समझाया है सर। मैं जो डिस्कशन हुआ है और मैं चाहती हूँ जो इस वीडियो को देखें उन्हें क्लैरिटी मिले। तो अभी आपने दो बातें की थी। एक तो अभी आपने कहा जो लोकल लीडरशिप पर भ्रष्टाचार को लेकर संगीन आरोप थे, ये देखते हुए कि congress ने इसे नारा ही बना लिया चालीस प्रतिशत कमीशन वाली सरकार। कई लोग इसे बहुत आयरॉनिकल बता रहे थे कि भ्रष्टाचार के खिलाफ मुहिम बीजेपी का कोर एजेंडा रही congress पार्टी के खिलाफ, और congress पार्टी ने उसी भ्रष्टाचार को कोर एजेंडा बनाकर सेंटर पर लाकर अपनी स्ट्रैटेजी के कर्नाटक में बीजेपी को शिकस्त दी। आपसे मैं ये जानना चाहूंगी, क्या ये सिर्फ करप्शन पर बीजेपी को शिकस्त थी या फिर congress पार्टी की जीत में? और दूसरा मुद्दा, दूसरा पॉइंट जो अभी आपने उठाया था, जो कोर वोटर था बीजेपी का, क्या वो हिंदुत्व पर जो राज्य सरकार, अभी आपने इस्लामिक आतंकवाद का भी जिक्र किया था, उससे भी क्या वो खफा हुआ?
देखिए, मैंने आपको जो बताया करप्शन का इश्यू था अवश्य, लेकिन यदि आप जाएंगे और बाकी जिन्होंने विश्लेषण किया और हमने भी जो विश्लेषण किया कि करप्शन का जो मुद्दा था वो किस रैंक पे था, तो करप्शन के मुद्दे को मुख्य मुद्दा मानने वाले लोग जो थे वो कोई पाँच छः प्रतिशत ही थे।
हम्म।
और ये करप्शन का मुद्दा आप जानते हैं कि अर्बन कंस्टिट्यूंसी में अधिक चलता है, तो यदि करप्शन का मुद्दा वाकई बहुत अधिक प्रभावी होता तो बेंगलोर में भारतीय जनता पार्टी की जो सीट्स थी वो ग्यारह से बढ़ के सोलह नहीं हो जाती।
तो करप्शन का मुद्दा जो था उससे मैं ये कहूंगा कि उनकी जो एक ओवरऑल छवि थी वीक एडमिनिस्ट्रेशन की, लैकेडेजिकल एडमिनिस्ट्रेशन की, तो वो जो एक ओवरऑल इमेज थी उसमें उसने कंट्रीब्यूट किया, दैट्स ऑल। जो मेजर जो इशू इसमें ये है जो मैंने आपको हाईलाइट किया, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जो कहाँ उसकी कमी हुई, उसमें एक तो जनता दल एस जो कोलैप्स करी है। अच्छा, लोग कहते हैं कि साहब कि मुसलमानों ने बहुत वोट दे दिया, ये बिल्कुल फालतू की बात है। जो लोग भी इसका एनालिसिस कर रहे हैं, जिन्होंने किया, वो ये दिखा रहे हैं कि आपके प्रदीप गुप्ता जी के एनालिसिस में उन्होंने अट्ठासी प्रतिशत वोट दिए, उन्हीं के एनालिसिस में 2018 में उन्होंने 80 प्रतिशत वोट दिए, तो 80 से 88 हो गए।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी को तो उन्होंने फिर भी कभी वोट नहीं दिया था। और आपके रिपब्लिक टीवी वालों की जो एनालिसिस है उसमें ये दिखा रहे हैं कि पिछली बार 70 प्रतिशत दिए थे, इस बार 78 प्रतिशत दिए। तो ये 8 प्रतिशत का जो इजाफा होता है, तो 13 प्रतिशत पॉपुलेशन में यदि 8 प्रतिशत का इजाफा होता है तो 13 इंटू एट आठ is hundred and four, एक सौ चार। तो इसका मतलब केवल एक दशमलव जीरो चार प्रतिशत का लाभ जो है वो मुसलमानों के वोट बढ़ने से congress को हुआ, और उनकी जो ओवरऑल इंक्रीज है वो है चार दशमलव आठ आठ प्रतिशत। तो बाकी कहां से आए?
हम्म।
उनको लगभग दो ढाई प्रतिशत का लाभ जो है, जो मैंने अभी आपको लिंगायत वाला कैलकुलेशन बताया था, वो जो लाभ है वो पूरा उन्हीं को मिला है।
हाँ।
तो वो सवा दो ढाई प्रतिशत तो उनको लिंगायतों का वोट एक्स्ट्रा मिला है ऐसे क्षेत्र में जहां पर भारतीय जनता पार्टी जो थी वो स्ट्रांग थी। उसका कारण एक बहुत महत्वपूर्ण ये है जो देखने में आ रहा है कि ये एक ओवरऑल इंप्रेशन गया कि साहब के इन्होंने, यानी कि सेंट्रल लीडरशिप ने येदियुरप्पा के साथ अच्छा नहीं किया। येदियुरप्पा जी के 10 से 12 जो समर्थक थे, घोर समर्थक थे, वो पहले ही भारतीय जनता पार्टी को छोड़ चुके थे और उन्होंने छोड़ के बहुतों ने उसमें से congress से साथ हाथ मिलाया था। उसके बाद फिर दो और महत्वपूर्ण लिंगायत नेताओं को टिकट नहीं दिए, उससे ये जो इम्प्रेशन बढ़ा, तो इनको जो मात खाई है इन्होंने वो लिंगायत क्षेत्रों में खाई है। इन्होंने बासवराज बोम्मई को सीएम चेहरा भी नहीं बनाया। तो यही वाली बात होती है कि आधी छोड़ पूरी को धावे और आधी रहे न पूरी पावे। तो अपने कोर वोटर को जो आपके धुर समर्थक थे उनको छोड़कर और दूसरों के वोट लेने के चक्कर में, जिसमें कुछ अल्पसंख्यक तुष्टीकरण की भी बातें आती हैं, ये जो कार्य भारतीय जनता पार्टी ने किया ये इनको घातक सिद्ध हुआ।
हम्म, हम्म।
जी।
हिंदुत्व को लेकर बीजेपी की जो मौजूदा स्ट्रैटेजी है, इलेक्शंस में आप देख चुके हैं किस तरह से बीजेपी ने बजरंग बली के मुद्दे को उठाया था, बजरंग दल पर congress पार्टी का एक्शन की बात मैनिफेस्टो में थी, congress आरोप लगाती रही कि ध्रुवीकरण की कोशिश कर रही है यहाँ पर बीजेपी, लेकिन हिंदुत्व को लेकर बीजेपी की स्ट्रैटेजी आपको इस वक्त खास तौर पर मैं लोकसभा इलेक्शंस अगले साल जो होने हैं उनके संदर्भ में जानना और समझना चाह रही हूँ, आपका आकलन क्या है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो है वो हिंदुत्व के मुद्दे पर स्पष्ट नहीं है। उनको जो एक मैं कहूँगा कि पिछली बार जो सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत जो वोट मिले उसमें से कम से कम चार पाँच प्रतिशत वोट ऐसे होंगे जो उनसे यह आशा करते थे कि वे जो हैं वो जो मुख्य मुद्दा है वो हिंदुओं का वो ये है कि उनको एक बराबरी मिलनी चाहिए। बड़ी ही एक विडंबना की स्थिति है कि हिंदू जो कि भारत में अस्सी दस अस्सी प्रतिशत, बल्कि यदि आप उसका जो वृहत परिभाषा लें तो लगभग पचासी प्रतिशत जो है वो हिंदू होते हुए भी उनको बराबरी नहीं दी जाती। आज भी जैसे अंग्रेज़ों के यहाँ चलता था उसी तरह से एक विशेष समुदाय को प्रिविलेज किया जाता है, उनको विशेषाधिकार दिए जाते हैं और उस पर जो है वो बहुत स्पष्टता से हमने जयपुर डायलॉग्स में और भी लोगों ने बहुत सारे मुद्दे रखे हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के सामने कि इनको आप एड्रेस कीजिए जिसमें किसी दूसरे समुदाय की कोई हानि नहीं हो रही है। यदि ये कहा जा रहा है कि साहब के आप जो है हिंदुओं के मंदिरों को आप स्वायत्त शासी अधिकार दीजिए, उनको जो है वो सरकारों का पुछल्ला मत बनाइए, तो ये जो है ये किसी और के किसी और समुदाय का विषय नहीं है, ये पूर्ण रूप से सरकार और हिंदुओं के बीच का विषय। कर्नाटक में क्या हुआ, ये विषय कर्नाटक में भी आया था। चुनाव से एक वर्ष पहले बसवराज बोम्मई ने यह घोषणा की कि हम मंदिरों को फ्री कर देंगे। अब देखिए कि कर्नाटक में मठों मंदिरों का बहुत महत्व है। आप भी जानते हैं कि किस तरह से चुनाव के समय पे सारी पार्टियां जो है वो मठों मंदिरों के चक्कर लगाती हैं और इन सभी मठों के लिए ये एक महत्वपूर्ण विषय है, क्योंकि वो उनको सदैव ये शंका रहती है कि पता नहीं कब किसका दिमाग खराब हो जाए और जाके हमारे मठ पे कब्जा करने के लिए और उसको इनका जो एचआरसी डिपार्टमेंट होता है उसके अंदर ले लेंगे। और एक वर्ष के बाद में चुनाव के पहले उस मुद्दे को उन्होंने ड्रॉप कर दिया।
अब आप कह रहे हैं कि उन्होंने बजरंगबली का नाम ले लिया। देखिए, जो सब्सटैंटिव जो इश्यू होते हैं, यदि आपने कोई सब्सटैंटिव काम नहीं किया है तो चुनाव खत्म होने के सात दिन पहले आप जय बजरंगबली का नारा लगा दें तो इसको जो है ढकोसले के रूप में देखा जाता है, न कि आपने कोई जो काम किए हैं उसमें साथ में उसमें कोई एडिशन होता है। तो ये जो जय बजरंगबली का नाला नारा था, यदि उसका कुछ लाभ हुआ तो बेंगलोर में हो गया। बेंगलोर में आपको पाँच छः सात सीटें एक्स्ट्रा मिल गई, लेकिन जिनको वाकई जो मंदिरों को फ्री करने की जिनकी डिमांड थी उसमें लिंगायत मठ प्रमुख थे, उनको लाभ नहीं मिला। आपने, आप चले गए, उस पर पीछे चले गए, कदम आपने पीछे खींच लिए। तो हिंदुत्व के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से कंफ्यूज्ड है। ये काम इन्होंने, जबकि लोग इनसे जब उम्मीद कर रहे थे कि आप जो है वो मंदिरों को फ्री करेंगे, तब इन्होंने जाके चार धाम बोर्ड बना दिया उत्तराखंड में, और उसके बाद वहाँ इतना विरोध हुआ तो पुष्कर धामी में ये सेंस था कि उन्होंने उसको वापस ले लिया
हम्म।
और इसका उनको लाभ मिला कि वो उत्तराखंड दोबारा जीत गए, नहीं तो उत्तराखंड में भी वही हिमाचल वाला हाल होता। ये देखिए, ये जो क्षेत्र है ये लगभग पूर्ण हिंदू क्षेत्र हैं।
हम्म, हम्म,
इनमें जो है आपको हिंदुत्व के जो इश्यूज जो हैं वो मेन वो क्या है वो आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे और केवल लिप सर्विस से काम नहीं चलेगा।
हम्म। हम्म।
हिंदू आपको कह रहे हैं कि भाई आप जो है वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो है उसको पार्लियामेंट के जरिए इसको आप नलीफाई करें। जो सेक्शन फोर में जो 1947 का दे रखा है, यद्यपि जब हम उसमें डीप में जाते हैं और जब ये बात आती है कि रिलीजियस कैरेक्टर यदि डिफाइन करना है तो वही एविडेंस लीड करके ही होगा, लेकिन उसके कारण जो है वो जो दूसरा पक्ष है वो हर मुकदमे को डिले करने में सफल हो जाता है, सरकार उसके ऊपर कोई रुख नहीं लेती।
हम्म।
माइनॉरिटीज का स्टेट वाइज आइडेंटिफिकेशन होता है, सरकार उस मुकदमे को लटकाए हुए हो गए उसको कम से कम पाँच छः साल से लटकाए हुए। एक बार एफिडेविट दे भी दिया कि साहब इसको जो है स्टेट लेवल पे किया जा सकता है, उसके बाद वो एफिडेविट विड्रॉ कर लिया। अब आ, उसको फाइनल हियरिंग पे डाल ही दिया कि आपका उत्तर आए या ना आए, हम तो फाइनल हियरिंग करेंगे। सुप्रीम कोर्ट दस जुलाई को उसकी फाइनल हियरिंग करेगा। इसी तरह से और भी वक्फ एक्ट का केस है, उसमें भी वो सब जान रहे हैं कि किस तरह से तमाशेबाजी हो रही है वक्फ को लेके, लेकिन सरकार जो है वो चुप बैठी है।
हम्म। हम्म।
आप इतना तो स्पष्ट करें, कोई नहीं कह रहा कि आप किसी के विरोध में जाएं, लेकिन समानता का अधिकार तो होना चाहिए। जब सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दे दिए तो कम से कम सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को वहां पर ऑनर करके ऑर्डिनेंस जो है, जब आपकी सत्ता की लड़ाई हुई तब तो आप ऑर्डिनेंस ले आए, लेकिन जहां पर हिंदू पक्ष सुप्रीम कोर्ट से क्लैरिफाई करा चुका है दो तीन इश्यूज, उसके ऊपर आप ऑर्डिनेंस नहीं लाते हैं। हर केस के लिए जो है हर एक को सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ता है।
तो ये जो सारी जो अस्पष्टताएं हैं जो कर रखी हैं और उसके लिए पता नहीं कौन सी नोबेल प्राइज की आशा में है मोदी जी, तो हिंदुत्व के इशू पर मैं कहूँगा कि इनका रिकॉर्ड जो है वो अत्यंत शोचनीय है। और मुझे नहीं लगता कि जिस उत्साह से जो जिनको लोग हिंदुत्ववादी कहते हैं या हम कहेंगे कि जो एक तरह से प्रखर या एक एग्रेसिव हिंदूज हैं, उनकी संख्या इस सैंतीस दशमलव पाँच परसेंट में चार पाँच प्रतिशत होगी। यदि ये असंतुष्ट रहे, वोट देने नहीं गए, तो आप ये समझ लीजिए कि यदि बत्तीस प्रतिशत वोट आया बीजेपी का तो वो उनकी संख्या जो है दो सौ से ऊपर नहीं जाएगी। हालांकि मुझे लगता है कि इस बात को समझेंगे मोदी जी और इस पर कुछ करेंगे, आ, लेकिन ये एक जो है एक लिप सर्विस होती है कि साहब आप जो है वो हिंदुत्व के बारे में एक लिप सर्विस करें, और दूसरी बात होती है कि आप इस पर कुछ ठोस करें। तो इस समय हिंदुत्व के मामले में जो हिंदुओं की जो आकांक्षाएं, जो आशाएं हैं, उस पर इनको कुछ ठोस उपाय करने पड़ेंगे। ये हल्की फुल्की बातों से काम नहीं चलेगा, नारों से काम नहीं चलेगा। जहां होता है वहां उसका पूरा प्रभाव दिखता है। जैसे उत्तर प्रदेश का मैं आज आपको कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश में आज की स्थिति में भारतीय जनता पार्टी सत्तर से कम सीटें नहीं जीतेगी, और सारी पार्टियां मिल जाए तो भी सत्तर से कम सीटें नहीं जीतेगी।
हम्म।
अब यह स्थिति क्यों है? यह स्थिति योगी आदित्यनाथ के कारण है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ ने जो मोदी का वोट है उसमें नेट एडिशन किया है। मोदी प्लस योगी मिलके जिसको डबल इंजन बोलते हैं, वो इफेक्टिव केवल दो स्थानों पर है। वो उत्तर प्रदेश में इफेक्टिव है, असम में इफेक्टिव है।
हम्म। हम्म।
बाकी जगह ये जो बात होती है डबल इंजन सरकार की, वो खोखली है, क्योंकि जो दूसरा इंजन है उसका तो इंजन स्टार्ट ही नहीं है।
हिमंत बिस्वा।
तो आपको बोगियां खींचनी है, साथ में उनकी बोगियों के बराबर भार वाला एक इंजन और खींचना है।
हम्म।
तो ये जो डबल इंजन सरकार और डबल इंजन सरकार का जो नारा है वो तभी कामयाब होगा जब जो दूसरा इंजन जो है वो पहले इंजन के बराबर आउटपुट दे रहा हो। एक इंजन जो है वो एक हजार हॉर्स पावर का आउट दे रहा है और एक इंजन दस हजार हॉर्स पावर का आउट दे रहा है, तो क्या अंतर पड़ता है? जहां दोनों इंजन बराबर बराबर आउटपुट दे रहे हैं वहां भारी जीत होगी। उत्तर प्रदेश में आज आपको प्रेडिक्ट कर रहा हूं, सत्तर से कम सीटें बीजेपी नहीं जीतेगी उत्तर प्रदेश में। लेकिन क्या यही बात हम महाराष्ट्र के लिए कह सकते हैं?
हालांकि महाराष्ट्र के इक्वेशन जो है इस समय बहुत गड़बड़ है, मैं तो आपको state by state analyse analysis करके दे सकता हूँ। जी,
आपने ये कहा, बड़ा स्टेटमेंट है ये आपका कि बीजेपी में कंफ्यूजन है हिंदुत्व को लेकर, ये कंफ्यूजन क्यों है?
अब ये कंफ्यूजन क्यों है तो मैं नहीं कह सकता, हम तो बराबर इसको कॉल आउट कर सक कर रहे हैं कि भाई आपका कंफ्यूजन है। हो सकता है कि वो कुछ आरएसएस के भी पुराने जो सिद्धांत हैं उनके कारण कंफ्यूजन हो, उनके हिसाब से आ, सूफी जो हैं वो बड़े टॉलरेंट होते हैं, उनके हिसाब से इस्लाम अच्छा है, कुछ मुसलमान बुरे हो सकते हैं, वो उनके हिसाब से जो डीएनए सबका एक है। तो इस ये सब मूर्खता की बातें हैं। तो यही को इसी से सारा आइडियोलॉजिकल कंफ्यूजन होता है। जी।
जी, अ, क्योंकि आपने अभी जिक्र किया कि मंदिरों पर सरकारी कंट्रोल का, आपने अभी प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का जिक्र किया। प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के संदर्भ में मुझे ज्ञानवापी याद आया, जिसके पहले साइंटिफिक सर्वे जो स्ट्रक्चर मिला जिसे हिंदू पक्ष शिवलिंग कहता है, उसके साइंटिफिक सर्वे की बात हुई। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने बाद में उस पर अगली सुनवाई तक के लिए उसे टाल दिया। ज्ञानवापी पर ये जो एक बड़ी बहस थी।
उसको टाला इसलिए क्योंकि वो वो रिक्वेस्ट जो थी वो सॉलिसिटर जनरल ने की थी।
जी, तो वो भी आपको कंफ्यूजन दिखा था?
ये भी ये भी फिर कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि साहब भारत सरकार के जो वकील हैं सॉलिसिटर जनरल, वो क्यों आगे से बढ़ के जो है वो समय मांग रहे हैं। फिर उसके बाद जो ये जो बातें आती हैं ना कि साहब कि इनका हिंदुत्व का कमिटमेंट खोखला है, दिखावा है, दिखावटी है, वो चीज़ें जो हैं वो फिर रीइंफोर्स होती हैं।
ज्ञानवापी पर आपकी क्या टेक है? क्योंकि जो हिंदू पक्ष है वो कह रहा है कि पूरे एरिया का साइंटिफिक सर्वे होना चाहिए और कोर्ट में लगातार ये मामला है। डॉक्टर स्वामी से मेरी बात होती है तो वो हमेशा एक ही बात कहते हैं कि तीन ऐसी जगह हैं जिन्हें कहीं और रेप्लिकेट नहीं किया जा सकता, जिनमें से अयोध्या में रामलला का मंदिर बन रहा है और मुसलमानों को काशी और मथुरा छोड़ देने चाहिए ताकि, क्योंकि इन्हें रेप्लिकेट नहीं किया जा सकता तो इस पर मुसलमानों को पीछे हटना चाहिए। आपको क्या लगता है?
देखिए वो जो है ना, that train has left the station long time back. वो जो तीन वाली जो बात थी, वो ऑफर जो था वो बहुत पहले दिया गया था।
अब चालीस हजार पर है।
और और देखिए चालीस हजार, देखिए नंबर्स पे मैं नहीं जा रहा, मेरे पास तो जो डॉक्यूमेंटेड है मैं उसी की बात करूंगा, और जो ऑथेंटिक डॉक्यूमेंटेशन है वो किया हुआ है सीताराम गोयल जी ने, और उसमें जो है उन्होंने प्रमाण सहित दो हज़ार की लिस्ट दी हुई है।
हम्म, ठीक।
मैं तो उन पूरे दो हज़ार की बात करूंगा क्योंकि उनके मेरे पास सारे प्रमाण हैं और अभी भी जो सारे के सारे केस चल रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट का लॉ लेट डाउन है 1959 Mahant Ram Swaroop case, 1965 Thakur Govind Dev ji case, उसमें ये लेट डाउन है कि एक बार जहां प्राण प्रतिष्ठा हो गई देवी या देवता की, तो वह स्थान सदैव देवी या देवता का रहेगा, भले ही वहां से मंदिर का विध्वंस हो जाए, भले ही वहां से मूर्ति खंडित हो जाए, या भले ही वहां से मूर्ति चोरी हो जाए, वो उसका आधिपत्य जो है वो उसी देवी या देवता का रहेगा। ये इसलिए है कि, कि मूर्ति खंडित होने से कोई देवता खंडित नहीं होते। जब कोई मूर्ति खंडित करता है तो वो जो देवता है उसको छोड़ के वहीं उसी स्थान पर रहते हैं, मूर्ति को छोड़ देते हैं। ये जो है ये हिंदू लॉ है और इसको ये जो मैंने आपको दो जजमेंट कोट किए उसमें पूरी तरह से इसके इसको अयोध्या में भी इसका लाभ लिया गया। अयोध्या में भी इसी इसी के कारण हुआ। इसी के कारण आप देखते हैं कि जब लिमिटेशन का लॉ जब आप जो है वो नेक्स्ट फ्रेंड के रूप में आते हैं, देवी या देवता के रूप में आते हैं, उसके नेक्स्ट फ्रेंड के रूप में आते हैं, तो लॉ ऑफ लिमिटेशन भी लागू नहीं होता। तो ये जो बात है इसके कारण जो पूरा का पूरा हमारा जितना भी हमारे पास प्रमाण है हम उनको सबकी बात करेंगे। ये अचानक जो है इन्होंने जो है वो उल्टी बात कहना शुरू कर दी कि साहब जो है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में डॉक्टर स्वामी की मैंने इस पर बहुत घोर आलोचना की है। तो उन्होंने कहा कि साहब कि नहीं, आप तो खाली प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में काशी मथुरा ऐड कर दीजिए, बाकी हमें नहीं चाहिए। No, sorry, I don't agree. That train left the platform in the 1990s when they went back on their promise. उन्होंने ये कहा था, ये मुस्लिम पक्ष ने, सैयद शहाबुद्दीन ने कहा था, जो बाबरी एक्शन कमेटी के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने ये कहा था कि यदि ये प्रमाणित हो जाए कि यहाँ पर कभी मंदिर था तो हम अपनी क्लेम छोड़ देंगे। और वह प्रमाणित होने के बाद भी उन्होंने इसको अगले तीस साल तक लटकाए रखा। Therefore we are not going back to that at all.
hmm, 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 hmm.
जो जो कुछ भी है वो डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी का अपना मत हो सकता है, हिंदू पक्ष का मत वो बिल्कुल नहीं है। हमने बिल्कुल ओपन में उनसे डिसएग्रीमेंट किया है।
ठीक। अ, वापस जो पॉलिटिकल डिस्कशन था और सवाल थे उसी पर लौट रही हूँ। विपक्ष कह रहा है कि एक साथ आ गए हैं, हम साथ साथ हैं।
एक कवायद चल रही है 2024 के इलेक्शंस में प्राइम मिनिस्टर मोदी के खिलाफ पूरा विपक्ष एक साथ आ जाए, बीजेपी के खिलाफ पूरा विपक्ष एक साथ आ जाए। नीतीश कुमार को आप देख ही रहे हैं किस तरह से राज्य राज्य वो घूम रहे हैं। ममता बनर्जी congress कर्नाटक जीती है, उसके बाद से उनकी टोन जो है वो थोड़ी मेलो डाउन है और ममता बनर्जी कह रही हैं जहां जहां congress जीत सकती है हम उसे फुल्ली सपोर्ट करेंगे। क्या आपको नए समीकरण बनते दिखाई दे रहे हैं विपक्ष के लिहाज से?
वैसे मेरे तो ये समझ में नहीं आता कि ये सारे अगर एक हो भी जाते हैं तो उससे क्या अंतर पड़ेगा। एक स्टेटमेंट दिया ममता दीदी ने कि हमने कर्नाटका में congress को सपोर्ट किया इसलिए congress को हमें सपोर्ट करना चाहिए। अब ये बताइए, आप तो पॉलिटिकल ऑब्जर्वर हैं, कीन पॉलिटिकल ऑब्जर्वर हैं, तो अभी बताइए इसका क्या अर्थ है? कर्नाटक में तृणमूल congress सपोर्ट करके कितने वोट ऐड करा सकती है उनके? और congress ने तुरंत इस चीज का खंडन कर दिया और उन्होंने उनके साथ जाने से मना कर दिया। देखिए, जो भी पार्टी जहां पे भी है कोई अपना बेस नहीं छोड़ने वाली। नीतीश कुमार, तेजस्वी, congress पहले से ही एक हैं बिहार में, तो एक बने रहे। वो उत्तर प्रदेश में किसी की क्या मदद कर सकते हैं? नीतीश कुमार जी केजरीवाल की क्या मदद कर सकते हैं? लोकसभा चुनाव की बात कर रहा हूं। इनके सबके अपने अपने खांचे अपने अपने प्रदेश में हैं। इनमें से कोई भी पार्टी अपने प्रदेश से आगे कोई अस्तित्व नहीं रखती है। तृणमूल congress तो त्रिपुरा में जाके लड़ी थी ना बंगालियों के बेसिस पे, क्या हुआ?
हम्म, हम्म।
तो वहां ये किसी को सपोर्ट कर दें, असम में कर दें, उससे क्या अंतर पड़ेगा? It makes no difference. ये जो सारी की सारी है, ये उस तरह की बात है कि साहब कि हम एक प्लस एक ग्यारह बन जाएंगे, लेकिन ना ये तो एक प्लस एक सब अलग अलग है, एक प्लस एक दो भी नहीं बन रहे। जो बिहार में है वो कर्नाटक में congress के लिए कुछ नहीं कर सकता, जो कर्नाटक में है वो कर्नाटक में जेडीएस और congress एक साथ कभी नहीं लड़ेंगे क्योंकि उनके अस्तित्व का प्रश्न है, उनको अपना अपना अस्तित्व बनाए रखना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर वो एक साथ लड़ेंगे, जेडीएस लड़ गई उनके साथ में, तो उसके तो पूरे सारे वोटर एक बार चले गए तो दोबारा पता नहीं आएंगे कि नहीं आएंगे। तो ये जो है ना, ये एक खाम ख्याली की बात है। अब डीएमके जो है कर्नाटक में क्या ऐड कर सकती है, या बीआरएस जो है वो तमिलनाडु में क्या ऐड कर देगी? वैसे भी बीआरएस को और केजरीवाल को ये साथ में भी नहीं ले रहे।
<laughs> यानी कि जो भारत बीआरएस जो है वो कम से कम उसने अपने भारतीय नाम तो लगा रखा है, और केजरीवाल की पार्टी तो एक नेशनल पार्टी है, इनको ये साथ में नहीं ले रहे।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो इसलिए ये देखिए कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा, इसका कोई जो है कोई ठोस परिणाम नहीं है, ये केवल जो है वो एक हल्ला करने की बात है। इसी कर्नाटका चुनाव के बाद 2018 में एक विपक्ष की गैदरिंग हुई थी इनकी शपथ ग्रहण समारोह के समय, आपको याद होगा,
हम्म,
उसमें तो मायावती भी शामिल थी, मेरे ख्याल से केजरीवाल भी थे,
हम्म, हम्म, हम्म।
मुझे याद आ, नहीं आ रहा है कि केसीआर थे कि नहीं थे।
जी, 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 बिल्कुल, अ, सोनिया गांधी, मायावती, अरविंद केजरीवाल सब एक दूसरे का हाथ थामे हुए एक साथ दिखाई दिए।
हाँ, कि, कि, शायद केसीआर भी थे उसमें।
जी।
तो ये तो हो चुका है ना, ये तो वो वाली बात हुई कि ये तो काठ की हांडी एक बार चढ़ चुकी है, दोबारा चढ़ाएंगे क्या इसको आप?
ठीक है सर, तो जो अभी आपने इनसाइट्स शेयर किए उसके हिसाब से आपका आकलन ये कहता है कि 2024 में बीजेपी की वापसी होगी?
देखिए, हमने छह महीने पहले एक पोल किया था, उसमें बीजेपी के अकेले 278 सीट्स आ रही थी, और अब हम दोबारा करेंगे।
हम्म।
वैसे तो BJP is in the pole position, लेकिन बीजेपी को ये ध्यान रखना पड़ेगा कि अपने कोर वोटर को जो छोड़ने की टेंडेंसी इसकी रही है, जैसे पश्चिम बंगाल में लोगों ने देखा कि इनके वोटर्स पर जब हमले हुए तो ये वहां से छोड़ के भाग आए और एक शपथ ले ली इन्होंने जाके एक एयर कंडीशन हॉल में, उससे इनकी बहुत बदनामी हुई। जिस प्रकार से इन्होंने अपने कोर वोटर की इच्छा के और कोर वोटर की फुल सपोर्ट के बावजूद शाहीन बाग को चलने दिया चार छः महीने तक, ये जो है ये इनको एड्रेस करना पड़ेगा। ये इस तरह की ढुलमुल नीति नहीं चलेगी। लोग जो है अब आज के इंटरनेट के युग में रोज विश्लेषण करते हैं, आपको रोज इस इम्तिहान में पास होना पड़ता है, तो ये बीजेपी को ध्यान रखना पड़ेगा। नहीं तो यदि जो उत्साही समूह है, जिसको ये हिंदुत्ववादी कहते हैं या हिंदुत्व ब्रिगेड कहते हैं, यह इनका सर्वाधिक उत्साही समूह है। यदि उसका उत्साह कम हो गया और 2-4% वोट कम हो गए तो बीजेपी को नुकसान हो सकता है। अभी भी छह महीने पहले हमने 278 किया था, तो 278 is only marginally above 272।
हम्म, हम्म।
तो BJP can win, depends on how it enthuses its voter base.
Thank you Sanjay sir, बहुत बहुत शुक्रिया इतना डिटेल में जाकर इतनी बारीकी के साथ आपने जो अभी राजनीतिक तस्वीर है और जो रूलिंग पार्टी है सेंटर पर बीजेपी, उसका हिंदुत्व पर क्या बीजेपी को अपनी स्ट्रैटेजी को रिविजिट करने की जरूरत है, जो इश्यूज आपने उठाए हैं, I am sure जो उनके स्ट्रैटेजिस्ट होंगे वो भी आपको देखते होंगे, सुनते होंगे और समझ रहे होंगे कि आप कहना क्या चाह रहे हैं उनसे। इन Insights को शेयर करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर sanjay dixit जी, आभार आपका and thank you so much sir.
धन्यवाद आपका और आपके दर्शकों का भी। जय हिंद, वंदे मातरम।
जय हिंद सर।